करनाटक से चली हिजाब के आग फैल कर बिहार तक पहुंच गई है इस प्रकरन पर अब बिहार में भी राजनी तीश शुरू हो गई है राज़त मुक्या लालू प्रशादी आदव ने इस मामले में बुधवार को बड़ी बात कह दी है उन्होंने मीडिया से मुखातिब होत दिया है लालू यादव ने कहा कि यूपी में भाजपा की करारी हार होगी इनका सफाया हो जाएगा उन्होंने कहा कि इस बात के साफ संकेत हैं कि इस बार भाजपा साफ हो जाएगी लालू ने कहा हम जाट बिरादरी के वोटरों से खास अपील करते हैं कि भाजपा को जाठ बहुल इलाका उत्तर प्रदेश और हर्याना है, और आज उनके दरवाजा पर दिजा रहे हैं, किस तर से जाठों की पिटाई अप्मानित किया गया, आतंगवादिक आ गया, जेल में लोग बेजे गया, रसिटे गया, तो ये बात लोग भूले नहीं है, जाठ कम्मुन और भाजपा सर्गार बिलकुल पिछले भरगों का आरेक्षन समाथ कर दिया है, और धिरे धिरे समाथ करते जा रहा है, कि देश सत्तर साथ पहले अंग्रेज विर्टिज चिला गया, तो सर्गा विर्टिज आ गया, हम सब आरे फुल्फों ने विर्टिज को भगाया था, और वो समाथ हुआ है, तेकिन हो सत्तर साथ के बाद नया अंग्रेज सबादिया भाजपा के रूप में, जो दंगा फसांद करना चाहता, जैकि देश समाथ ने कर दिया, तो हम अपील करते हैं घुटम से, साहे लिगों से, खास करके जात बिजा देशे, और वहां पिछले बर्गों कर दियोगा, भूरी तरह से भाजपा को राजित करें, कल से सुनाओ का सुबारों हो रहा है, यह हिजाब को लेकर के इतने सारे सवाल उठ रहे हैं, करनाटक में एक लड़की जो है, जानकारी के मुताबिक लालू प्रिशादियादव ने कई मुद्दों पर जिम्मेदार है, 70 साल बाद फिर ये नया अंग्रेज भाजपा के रूप में आया है, महंगाई गरीबी पर बात नहीं करते हैं, प्यम नरेंद्र मोदी भी अपनी भाशन में सिर्फ मंदिर मस्चिद ही करते हैं तो क्या सिविल बहुन की तरफ ये पुड़ा है ये सब रताता खंकेट, देश में गरीवी है, मामी है, नकारी है, खर्षानी है, उसकी एक दिन भी चर्चा नहीं हो रही है, प्यम का भाशन हो या किसी का हो, शिर्फ अजोध्या और बारा नसीब, असुरा कासी वही समय जो रही होगा है, उनको चस्का लग दिया है, तो इसे काने से हिंदू भोट मुलेगा, हिंदू लोगी कोई भोट नहीं देने जारा, बीजेपी तो ये करेंगी ये उपी में इस बार तेन सौ पार होगा, पार होगा तो अब बिजे पोल रही था जा किसी का अताम है, यह विशेब वोटे थे न आ, पार का रहे था भी ठीजे गया पने, तो विको uthस्टमड झाला जाएंगी तो खिमंच, भेजर, इस नअब रहे है, छिर्बमट मुलोंआघा सफे झाल झाल झाल